हेलो दोस्तों, आपका एक नए वीडियो में स्वागत है। आज हम बात करेंगे रूपक अलंकार के बारे में। रूपक अलंकार किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या होती है और इस अलंकार को हम कैसे पहचानेंगे, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, अतः इसे जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि कृपया वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो आइए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करें उससे पहले आपसे एक निवेदन है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले हमें जानेंगे कि रूपक अलंकार किसे कहते हैं, अर्थात इसकी परिभाषा क्या होती है। बहुत ही सिंपल सी परिभाषा है, आप इसे एक लाइन में याद कर सकते हैं। तो इसकी परिभाषा है कि जहाँ उपमेय में उपमान का निषेध रहित आरोप हो, अर्थात उपमेय और उपमान में अभिन्नता प्रकट की जाए, वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। अर्थात जहाँ उपमेय और उपमान में भेद न रखकर एक रूपता बताई जाए, वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। तो आइए जानते हैं कि इसका उदाहरण क्या होता है और इसे हम कैसे पहचानेंगे। चरण कमल बंदो हरिराई। अब यहाँ पर देखेंगे चरण कमल बंदो हरिराई, इसका अर्थ हुआ कि मैं उनके चरण को, जो कमल के समान है, मैं उनके चरण को, प्रभु श्री हरि के चरण को उनकी मैं वंदना करता हूँ। जो उनके चरण है वो किसके समान है, कमल के समान है। अर्थात मैं यहाँ पर इसका स्पष्टीकरण कर दे रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चरण में कमल की भेद ना रखकर एक रूपता बताई गई है। अर्थात कहने का अर्थ ये हुआ कि चरण कमल बंदो हरिराई में चरण में कमल का भेद ना रखकर एक रूपता बताई गई। अर्थात कहने का अर्थ ये हुआ कि चरण और कमल को एक समान बताया गया है, अर्थात यहाँ पर रूपक अलंकार है। यानी कि जहाँ पर भेद ना रखकर उपमेय और उपमान की एक रूपता बताई जाए, वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। जैसे हमारा एक अगला उदाहरण है कि मुख चंद्र तुम्हारा देख सकी मन सागर मेरा लहराता। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर मुख में चंद्रमा का भेद ना करके एक रूपता बताई गई है, अर्थात यहाँ पर रूपक अलंकार है। मुख चंद्र तुम्हारा देख सखी मन सागर मेरा लहराता, यहाँ अर्थात यहाँ पर मुख में और चंद्रमा में भेद नहीं किया गया, अर्थात मुख को चंद्रमा ही बताया गया है, यानी मुख जो है चंद्रमा के समान है, अर्थात मुख चंद्रमा ही है और एक इसका भेद ना रखकर एक रूपता बताई गई है। यहाँ पर मुख और चंद्रमा को एक रूपता बताई गई है, अर्थात यहाँ पर रूपक अलंकार है। यानी साधारण भाषा में से ऐसे समझेंगे कि जहाँ पर उपमेय और उपमान में भेद ना रखकर एक रूपता बताई जाए, वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि रूपक अलंकार किसे कहते हैं, इसका उदाहरण और इसे हम कैसे पहचानेंगे, ये आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। यदि इसमें कुछ ना समझ में आया हो या इसमें कोई भी कुछ डाउट रह गया हो तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।